नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Arogya Gyan में। दोस्तों आज की video me main आपके लिए लेके आया हूँ एक Bakson की Homoeopathy medicine जो कि थ्रोट प्रॉब्लम्स में बहुत अच्छा काम करती है। गले संबंधी समस्याओं के लिए ये बहुत बढ़िया मेडिसिन है। मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि इसके क्या-क्या benefits हैं और इसका यूज़ आपको कैसे करना है। अगर आप भी गले संबंधी समस्याओं से परेशान हैं, आए दिन आपको गले से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती रहती हैं, तो ये video आप ज़रूर देखिए। ये मेडिसिन आपकी बहुत हेल्प कर सकती है। video को बिना स्किप किए एंड तक देखिएगा। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Arogya Gyan को और साथ ही इस बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ नए वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
दोस्तों throat aid medicine homoeopathy की एक मेडिसिन है जो कि Bakson कंपनी द्वारा बनाई गई है। Bakson Homoeopathy में काफ़ी बड़ा ब्रांड है, टीवी पे भी इसकी ऐड आती है। ये मेडिसिन आपको टैबलेट के फॉर्म में अवेलेबल होगी और इसके बाहर बताया गया है रिलीफ सोर थ्रोट, यानी कि गले की खराश के लिए ये मेडिसिन है। और बाकी के इंडिकेशन इसके साइड में बताए गए हैं, मैं आपको वो भी पढ़ के बता देता हूँ। For sore throat, hoarseness, loss of voice, laryngitis and pharyngitis with tendency to catch cough and cold aggravated by cold and sour things, यानी कि गले में खराश होना, गले में खिचखिच सा महसूस होना, आवाज़ बैठ जाना, गला बैठ जाना जिसे कहते हैं, आवाज़ बंद हो जाना, जल्दी इन्फेक्टेड हो जाना, धूल मिट्टी में जाते ही कुछ लोगों के गले में जल्दी से इन्फेक्शन हो जाती है, गला ख़राब हो जाता है, बाहर की खट्टी तली भुनी चीज़ें, ठंडी चीज़ें खाने से बहुत जल्दी गला ख़राब हो जाना, इन सभी प्रॉब्लम्स के लिए ये मेडिसिन बनाई गई है। अगर आपको भी ऐसी कोई समस्या है, ऐसी कोई प्रॉब्लम है गले से रिलेटेड, कोल्ड कफ, तो आप ये मेडिसिन का यूज़ करके देख सकते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। और इसके प्राइस के बारे में बात करें तो वन एटी फाइव रुपीज़ इसका प्राइस है और ये आपको किसी भी Homoeopathic शॉप से ईज़िली अवेलेबल हो जाएगी और आप इसे ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से ऑर्डर कर सकते हैं। और इसमें आपको बता दूं सेवेंटी फाइव टैबलेट्स आपको मिल जाएंगी वन एटी फाइव रुपीज़ में। तो दोस्तों ये तो हो गई इसके प्राइस की बात। अब हम इसे अंदर से ओपन करके भी देख लेते हैं एक बार। तो ये है इसकी बॉटल, आप देख सकते हैं इसकी पैकेजिंग वाइट कलर की ये बॉटल है।
और अब मैं आपको इसकी टैबलेट्स दिखा देता हूँ। मैंने इसको कुछ दिन यूज़ करके देखा है, इसीलिए इसकी सील ब्रेक है। और अब मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी टैबलेट्स दिखने में ये ऐसी हैं। चूज़ कर आपको इन्हें को खाना होगा। तो करते हैं वापस इन्हें बंद और बात करते हैं आगे। मेरा जो Review है इस मेडिसिन को लेकर वो ये है कि ये मेडिसिन काफ़ी अच्छी मेडिसिन है। मैंने खुद इसका यूज़ किया है कुछ दिन और मुझे इससे काफ़ी बेनिफिट हुआ है, काफ़ी रिलीफ मिला है। मेरे घर में भी किसी को ऐसी ही समस्या थी गले की, उन्होंने भी इसका यूज़ किया है, उन्हें भी काफ़ी इससे फ़ायदा हुआ है। ये मेडिसिन काफ़ी अच्छी है और ये Homoeopathy की मेडिसिन है, तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। बच्चे भी इसका सेवन कर सकते हैं, बड़े भी इसका सेवन कर सकते हैं, बूढ़े भी इसका सेवन कर सकते हैं। अगर आप कोल्ड कफ में कफ सिरप का यूज़ करते हैं तो उसके सेवन से आपको नींद आती है, सुस्ती पड़ती है, क्योंकि उसमें अल्कोहल का यूज़ किया जाता है। लेकिन इसमें ऐसी कोई भी समस्या नहीं है, इसमें कोई भी अल्कोहल का यूज़ नहीं किया गया है। इसे खाकर आपको किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं आने वाली, सुस्ती वगैरह आपको नहीं पड़ेगी, आप अच्छे से अपना काम कर सकेंगे। पर जो Homoeopathy medicine होती है वो धीरे धीरे वर्क करती है, इंस्टेंट रिलीफ नहीं देती, ये तो आपको पता ही होगा। आपको इसका यूज़ थोड़े दिन करना होगा, फिर धीरे धीरे ये आपको फ़ायदा देती रहेगी। और उसके साथ आपको कुछ चीज़ों से परहेज भी करना होगा, कुछ चीज़ें अवॉइड करनी होंगी जो मैं आपको आगे बताऊंगा। ये जो मेडिसिन है वो सात तरह की Homoeopathy medicine से बनी है और इसे बनाने में जो जो मेडिसिन्स यूज़ हुई हैं वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा, आप वहां से पढ़ लीजिएगा। और अब मैं आपको बता देता हूं कि इसका यूज़ आपको कैसे करना है। अडल्ट्स के लिए जो डोसेज है वो है one tablet four times a day, बच्चों के लिए one tablet twice a day. यानी जो बड़े हैं 18 साल से ऊपर जिनकी एज है वो एक एक गोली दिन में चार बार लें, और जो बच्चे हैं 18 साल से छोटे वाले वो एक एक गोली दिन में दो बार ले सकते हैं। और जो मैंने अभी आपको इसके परहेज के बारे में बात की, कौन-कौन सी चीज़ें आपको उसको लेते समय, इस मेडिसिन को लेते समय अवॉइड करनी है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। कोल्ड आइटम्स जैसे कि आइसक्रीम, ठंडा पानी, कोल्ड ड्रिंक्स, इन सब चीज़ों को आपको नहीं लेना है इस दवा का यूज़ करते समय। और खट्टी चीज़ें जैसे कि दही, अचार, केचप, सांभर, इन सब चीज़ों से भी आपको अवॉइड करना है। तीखी चीज़ें, तली भुनी चीज़ें, घी, ऑयल से, इन सभी चीज़ों को आपको अवॉइड करना है, परहेज करना है इन चीज़ों से, तभी आपको फ़ायदा होगा। सो दोस्तों, I hope इस मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी जो मैंने आज आपको दी वो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है, video अच्छी लगी है तो प्लीज़ video को LIKE कर दीजिए, और अगर आप चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। video देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलते हैं किसी और नई video के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।